Welcome everyone to this brand new video right here. और आज इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि अगर आप एक कॉलेज स्टूडेंट हो या फिर आप एक स्कूल स्टूडेंट हो या फिर आप जॉब करते हो तो आप coding के लिए या फिर वेब डेवलपमेंट में करियर बनाने के लिए टाइम कैसे निकाल सकते हैं। And guys before starting make sure to subscribe to this channel और वो नोटिफिकेशन का जो बेल आइकन है उसको दबा दें ताकि आप कोई भी अपडेट को मिस ना करें। मैं यहाँ पे बहुत एक्साइटिंग वीडियोस बनाता हूँ वेब डेवलपमेंट से रिलेटेड और इस करियर में ग्रो करने से related. All right everyone, now सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि बहुत सारे लोग बोलते हैं कि हमारे पास टाइम की कमी है, हमारे पास टाइम नहीं है, हम स्टूडेंट हैं, हम जॉब करते हैं, लाइक हमारा कॉलेज है, तो सर हम coding नहीं सीख सीख सकते, वेब डेवलपमेंट नहीं सीख सकते, हम इस पर करियर नहीं बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको बोलना चाहूँगा कि हमारे पास टाइम की कमी नहीं होती है। बेसिकली द प्रॉब्लम ये होता है कि हम बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट करते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ आपको यहाँ पे सबसे पहले एक माइंडसेट शिफ्ट आपको करना होगा कि हम बहुत ज़्यादा समय वेस्ट करते हैं, तो जो समय हम वेस्ट कर रहे हैं उसको हमें मैनेज करना होगा। तो थोड़ा सा यहाँ पे मैं आपको एक नंबर्स बताता हूँ। आप दिन भर में आठ घंटे जो होते हैं, आठ घंटे आप अपने सोने के हटा दीजिए, ठीक है। उसके बाद आठ घंटे होते हैं, नेक्स्ट जो आठ घंटे होते हैं वो आपका स्कूल कॉलेज जो भी है, जॉब है, उसका हटा दीजिए, ठीक है। कितने हो गए? सोलह घंटे हो गए। उसके बाद चार घंटे आप मिसलेनियस हटा दीजिए कि ठीक है, आप उठ रहे हो, फ्रेश हो रहे हो, नहा रहे हो, ब्रश कर रहे हो, ब्रेकफास्ट कर रहे हो, जो भी कर रहे हो, सारी चीज़ें, ठीक है। तो ये सारे आप चार घंटे हटा दीजिए, आपके टोटल हो जाते हैं बीस घंटे। अब चौबीस में से बीस घंटे आप माइनस करते हो, चार घंटे आपके पास फिर भी बचते हैं। उन चार घंटे को आप कैसे यूज़ कर रहे हो? चलो दो घंटे और हटा देते हो आप, ठीक है, कि आपने और कहीं टाइम पास कर लिया, कुछ कर लिया, still you have two hours. मान लो वो चार घंटे में से दो घंटे जो आपने असाइनमेंट किया, कुछ और कर लिया, still you have two hours. और आपको पता है अगर अपना करियर बनाना है और अगर आपको coding सीखनी है तो आपको दो घंटे की भी ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे मैं बोलूँगा आपको एवरीडे वन आवर निकालना है, एक घंटा निकालना है सिर्फ। अब आप में से बहुत सारे लोग बोलेंगे कि सर एक घंटे में क्या होगा, एक घंटे में हम कैसे कोडर बन जाएंगे, कैसे वेब डेवलपर बन जाएंगे। But guys do not underestimate the power of consistency, ठीक है। तो एक घंटा अगर आप डेली देते हो और अगर आप इसी तरीके से छः महीने एक साल तक काम करते हो, that will going to turn into a lot of hours जो आप उस फील्ड के अंदर दे दोगे। तो यहां पर आपके पास दो ऑप्शंस हैं, या तो आप ये सोचो कि मुझे डेली चार घंटे, पाँच घंटे, छः घंटे देना है और मुझे तीन मंथ के अंदर डेवलपर बनना है, या फिर आपके पास एक ऑप्शन ये है कि आप स्कूल में हो, चाहे कॉलेज में हो, चाहे जॉब कर रहे हो, डेली आपको एक घंटा देना है और आपको एक साल लगेगा, ठीक है। अगर आप चार घंटे डेली दोगे तो हो सकता है आप कम समय में कर लोगे, तीन महीने, चार महीने, पाँच महीने में कर लोगे, ऑन दी अदर हैंड अगर आप एक घंटा दे रहे हो it might take you one one and one and half year या फिर दो साल लग जाएंगे, उसके बाद भी आप वही गोल अचीव कर पाओगे जो आप तीन मंथ में, चार मंथ में, छह मंथ में कर पाओगे। तो आपको सोचना है कि अगर आप चार घंटे, छह घंटे डेली दे सकते हो तो, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर ये आप कर पाते हो तो शायद आप ये वीडियो देख भी नहीं रहे होते। तो ये आपके दिमाग का सिर्फ एक्सक्यूज़ है कि मैं वेब डेवलपमेंट नहीं सीख सकता क्योंकि मेरे पास चार घंटे नहीं है, मैं तो कॉलेज जाता हूँ, मैं तो स्कूल जाता हूँ, मेरे पास टाइम नहीं है, मेरे को प्रैक्टिस करने का टाइम नहीं है, मेरे को तीन घंटे नहीं मिलते, चार घंटे नहीं मिलते। It's all excuse, just one hour every day. अगर आप फोकस के साथ एक घंटा भी पढ़ रहे हो, एक घंटा भी प्रैक्टिस कर रहे हो, that is more than enough. अगर आप एक घंटा कंसिस्टेंटली पढ़ते हो पूरे एक साल, ठीक है, उसमें से मान लो आपका हफ्ता में एक दिन आप हटा दो, दो दिन हटा दो, ठीक है, स्टिल ऐसा करने के बाद भी आप अगर एक साल देते हो तो you will going to learn more than three hundred hours, तीन सौ घंटों से ज़्यादा आप कोई चीज़ को पढ़ लोगे। और मैंने ऑलरेडी एक्सप्लेन किया है कि अगर आप कोई भी फील्ड में ठीक ठाक करना चाहते हो, अपना करियर स्टार्ट करना चाहते हो, you you need around five hundred hours, तो थ्री हंड्रेड आवर्स जो है वो उसके क्लोज है। तो अगर आप इतना भी कर लेते हो तो एक बहुत अच्छा नंबर है। और इतने घंटे अगर आप पुट इन करते हो, प्रैक्टिस करते हो, काम करते हो, सीखते हो, तो आप बहुत कुछ सीख सकते हो। सो गाइस, एक्सक्यूज देना बंद करो कि आपके पास टाइम कम है तो हम सीख नहीं सकते। चाहे आप स्कूल में हो, चाहे आप कॉलेज में हो, आप किसी भी तरीके से हो, आप डेफिनेटली सीख सकते हो। आपकी प्रॉब्लम एक्चुअल ये है कि आपके पास जितना टाइम है उसको मैनेज करके आप वहां पे पुट नहीं कर पा रहे हो, बाकी टाइमिंग का कोई इश्यू नहीं होता है। एंड ऑलवेज रिमेंबर कि जो कंसिस्टेंसी होती है वो ज़्यादा बड़ी होती है एक बार में जो ज़्यादा काम करते हैं उससे। तो आप ये मत सोचो कि हम एक दिन में दस घंटे पढ़ लेंगे या फिर हमें टाइम मिलेगा दस घंटे पढ़ने का, चार घंटे पढ़ने का, तभी पढ़ पाएंगे। एक घंटा भी अगर आप निकल पा रहे हो, जो कि कोई भी इंसान निकल सकता है, अगर वो भी आप कर पा रहे हो तो बहुत बड़ी बात है। So guys, that's it for this video. And guys, I am hosting a free one hour training जहां पर मैं आपको ये बताऊंगा कि आप कैसे अपना करियर स्टार्ट कर सकते हैं in just ninety days. I will give you a full five step formula जिससे कि आप नाइन्टी डेज में जॉब क्रैक कर सकते हैं। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Make sure to join that training that will be happening live. आप नीचे जाएंगे तो आपको डेट और टाइम सब पता चल जाएगा। And that's it for this video guys. I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो make sure to like this video, subscribe करो अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, और आपके साथ क्या इशू है और आप क्या कैसे उस प्रॉब्लम को फिक्स करोगे वो नीचे मुझे कॉमेंट करके बताओ। And thank you so much for watching and I will going to see you next time. Bye bye.